उपराजधानी में डेंगू का प्रकोप बढ़ गया है, जिसकी वजह से पिछले 15 दिनों में 1245 मरीज मिल चुके हैं। साथ ही कईयों की मौत भी हो चुकी है।
याचिकाकर्ता ने nagpur हाई कोर्ट में एक अतिरिक्त हलफनामा दायर कर दावा किया कि प्रशासन डेंगू के प्रकोप को रोकने के लिए विफल रहा है। इस पर बुधवार को हुई सुनवाई के दौरान कोर्ट ने मामले को गंभीरता से लिया और महानगर पालिका को डेंगू के प्रकोप पर प्रभावी कार्रवाई करने का आदेश दिया। खामला में पूनम प्राइड आवासीय फ्लैट के निवासियों द्वारा उच्च न्यायालय में एक जनहित याचिका लंबित है, जिसमें दावा किया गया है कि जर्जर हो चुके परिसर में कचरा और सीवेज के कारण क्षेत्र में डेंगू फैल गया है। बुधवार को इस याचिका में याचिकाकर्ता एडवोकेट तेजल अग्रे ने एक अतिरिक्त हलफनामा दायर कर शहर में डेंगू के कारण उत्पन्न स्थिति को पेश किया। इसके मुताबिक जुलाई महीने में शहर में डेंगू के पाँच मामले थे। हालांकि अगस्त के पिछले 15 दिनों में 1245 मरीज मिल चुके हैं। इस प्रकार वर्तमान में कुल 1801 मरीज है। सरकारी अस्पतालों में स्वास्थ्य सुविधाओं की कमी, मच्छरों का बढ़ता प्रकोप और इस प्रकोप को रोकने में स्थानीय प्रशासन की विफलता जिम्मेदार है। इसलिए कोर्ट से अनुरोध किया गया है कि डेंगू, मलेरिया, स्क्रब टाइफस जैसी बीमारियों पर नियंत्रण के लिए प्रशासन को निर्देश दिए जाए। इसे बुधवार के दिन न्यायाधीश अतुल चंदुरकर और न्यायमूर्ति वृशाली जोशी के समक्ष सुनवाई हुई। याचिकाकर्ता की बात सुनने के बाद कोर्ट ने नगर पालिका को डेंगू की रोकथाम के लिए प्रभावी रणनीति लागू करने का आदेश दिया। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहोट के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।